नमस्कार। षष्ठ तिल एकादशी, माघ मास की एकादशी 18 जनवरी की है। सर्व सिद्धि योग बन रहा है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखें। इतना ज़बरदस्त योग है। आपको पता है एकादशी पे चावल नहीं खाते, हरि विष्णु की पूजा करते हैं, लेकिन एकादशी वाले दिन सुबह सात बज के पंद्रह मिनट से लेकर 18 जनवरी को पाँच बज के पंद्रह मिनट तक शाम को सर्व सिद्धि योग बन रहा है। ये योग आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करेगा। इसमें हरि विष्णु की तो पूजा की जाती है, लेकिन इस एकादशी पर तिल खाना, तिल पानी में डालकर नहाना, तिल का दान करना और तिल का भोग हरि विष्णु को लगाना ओए होए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तिल के लड्डू बनाएं, तुलसी की पूजा करें। जब भगवान के आगे दिया जलाएं तो उसमें भी तिल ज़रूर डालें। कल तुलसी की परिक्रमा करते वक्त तुलसी को जब जल अर्पण करें तो उसमें भी तिल अर्पण ज़रूर करें। ये मौका सर्व सिद्धि योग का बड़ी मुश्किल से मिलेगा। साथ आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, खासकर मकर राशि वालों को, क्योंकि आपकी खुद की राशि में से शनिदेव निकल गए हैं और कुंभ राशि में प्रवेश कर गए हैं। तो कुंभ राशि में गोचर करेंगे अगले ढाई साल के लिए। शनि की जो तीसरा चरण है मकर राशि वालों के लिए शुरू हो चुका है और कुंभ राशि वालों का दूसरा चरण शुरू हो चुका है और मीन राशि वालों का पहला चरण शुरू हो चुका है। और ऐसे में ही शनि का राशि परिवर्तन करते ही हरि विष्णु की एकादशी आ जाए और विष्णु के दिन से जो है भगवान अपना कार्यभार संभाल रहे हों कुंभ राशि के अंदर, तो आपको हरि विष्णु की पूजा और दान पुण्य करना चाहिए। सर्व सिद्धि योग में तिल्ली के तेल का दान करना, तिल्ली के लड्डुओं का दान करना, तिल का दान करना, तिल सफ़ेद और काले मिलाकर उसे पीपल के पेड़ पे अर्पण करना, ओए होए शनि का कोई रोग दोष और कष्ट आपको छू नहीं पाएगा। और ये मौका आपको मिल रहा है 18 जनवरी को, उसे ज़रूर करें।